Hello guys, welcome to our channel Being Doctor. तो देखिए गाइस, आज हम लोग बात करने वाले CARDIAC CYCLE पे, और CARDIAC CYCLE ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो इसको मिस ना कीजिएगा गाइस। चलिए स्टार्ट करते हैं CARDIAC CYCLE. CARDIAC CYCLE क्या है? Coordinated sequential events in heart occurring during a heart beat. ठीक है, तो एक हार्ट बीट के दौरान जो भी कोऑर्डिनेटेड इवेंट्स होते हैं, सिक्वेंशियल इवेंट्स होते हैं हार्ट बीट में, हार्ट में, हमारे हार्ट बीट के दौरान, उसे क्या बोला हमने? CARDIAC CYCLE बोला है। ठीक है, तो CARDIAC CYCLE में जो इवेंट्स होते हैं उसको मैंने पिक्चरल फॉर्म में रिप्रेजेंट किया है, पाई चार्ट के फॉर्म में। तो यहाँ पे देखिए, एक तो मैंने बनाया आर्ट्रिया का और एक बनाया वेंट्रिकल का। तो यहाँ पे पहले सबसे पहले आपको जो समझना है CARDIAC CYCLE में वो है time period of CARDIAC CYCLE. तो time period of CARDIAC CYCLE is the reverse of the average heart beat per minute. ठीक है, तो हार्ट बीट आता है, एवरेज हार्ट बीट होता है 72 पर मिनट। ठीक है, उसको अगर रिवर्स करते हैं तो 0.8 सेकंड जो है आपका CARDIAC CYCLE का टाइम पीरियड हो जाता है। यहाँ पे जो रेड से जो मार्क किया हुआ है 0.1 सेकंड, वो आर्ट्रिया में सिस्टोल दिखाता है, और यहाँ पे देखिए जो भी ब्लैंक स्पेस है वो डायस्टोल दिखाता है। ठीक है, वैसे ही वेंट्रिकल में यहाँ पे जो भी रेड मार्किंग्स किए गए हैं 0.3 सेकंड्स के लिए, ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल्स को रिप्रेजेंट करता है, और बाकी जो 0.5 सेकंड का है वो डायस्टोल रिप्रेजेंट करता है। तो चलिए थोड़ा सा स्टैटिक्स के ऊपर देख लेते हैं। आर्ट्रियल सिस्टोल में 0.1 सेकंड का होता है सिस्टोल, और आर्ट्रिया में डायस्टोल होता है 0.7 सेकंड का। तो दोनों मिला के कितना हो गया? 0.8 सेकंड्स का। वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है 0.3 सेकंड्स का और वेंट्रिकुलर डायस्टोल होता है 0.5 सेकंड्स का। तो दोनों मिला के कितना हो गया? 0.8 सेकंड्स का। अब आप सोच रहे होंगे कि ये वापस मैंने क्यों लिखा है, तो ये जो है, जो है ये इसमें मैंने क्या बोला है, सिस्टोल जो है एक्चुअली में होता है 0.11 सेकंड का, और डायस्टोल जो होता है आर्ट्रिया में वो होता है 0.69 सेकंड्स का, और वेंट्रिकुल एक्चुअली में जो होता है 0.27 सेकंड्स का होता है, और डायस्टोल होता है 0.53 सेकंड्स का। पर हम लोग अप्रोक्सीमेशन के लिए ये रीडिंग्स लेते हैं, पर एक्चुअली में होता ये है। ठीक है, और यहाँ पे देखिए जैसे मैंने बोला एट्रिया का जो है आपको 0.8 सेकंड्स और वेंट्रिकल का 0.8 सेकंड्स, तो ये दोनों अलग-अलग नहीं है, ये 0.8 सेकंड्स एक साथ ही चल रहा है। ये 0.8 सेकंड्स में जो हो रहा है वो मैंने आपको यहाँ पे बताया, और 0.8 सेकंड्स पे साइमल्टेनियसली जो हो रहा है वेंट्रिकल में आपको मैंने यहाँ पे बता दिया। अब अगर दोनों को साइमल्टेनियसली मैं मिक्स करता हूँ दोनों पाई चार्ट्स को, तो ऐसा कुछ आपको दिखता है। ठीक है, तो इसमें क्या है, आउटर जो दे, देखिए आप यहाँ पे जो सिस्टोल हो रखा है एट्रिया में 0.1 सेकंड का, तो आउटर सर्कल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? एट्रिया को, और जो बाहर वाला अंदर वाला जो सर्कल है, इनर जो सर्कल है, वो वेंट्रिकल को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे देखिए जो रेड मार्किंग है वो सिस्टोल को दिखाता है, और जो व्हाइट में है वो डायस्टोल को दिखाता है। ह्यूमन हार्ट में ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक ही टाइम पे आर्ट्रिया में सिस्टोल सिस्टोल और वेंट्रिकल में भी सिस्टोल हो जाए, ठीक है। तो या तो आर्ट्रिया में सिस्टोल होगा और वेंट्रिकल में डायस्टोल होगा, ऐसा हो सकता है, पर कभी एक साथ सिस्टोल नहीं हो सकता दोनों में, ठीक है। और एक साथ डायस्टोल हो, जरूर हो सकता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डायस्टेसिस बोल देते हैं, ठीक है। जहां पे यहाँ पे देखिए जब आर्ट्रिया में डायस्टोल है तब वेंट्रिकल में जो है वो सिस्टोल हो रखा है, ठीक है गाइस। तो आगे हम लोग समझते हैं कि आ, हमारे अलग-अलग जो है इवेंट्स कैसे होते हैं। चलिए देख लेते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल में मेजरली दो इवेंट्स होते हैं, एक तो आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन और दूसरा होता है पीरियड ऑफ इजेक्शन। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल जैसे हमें मालूम है कि 0.27 सेकंड्स का होता है, तो आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होता है 0.05 सेकंड्स का और पीरियड ऑफ इजेक्शन होता है 0.22 सेकंड्स का, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले कंडीशन में आपकी हार्ट को बता, हार्ट की कंडीशन बताता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए पहले तो सबसे पहले वॉल सारे क्लोज्ड हैं, ठीक है, सारे वॉल्स क्लोज्ड है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स क्लोज्ड है, ठीक है। एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स ये जो ग्रीन में मैंने दिखाया है एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स है, और आपके सेमिलुनर वॉल्स जो कि यहाँ पे देखिए ये पल्मोनरी ट्रंक है, ये अवोटा है और ये जो है superior vena cava, inferior vena cava, ठीक है। ये एट्रियम है, राइट एट्रियम, ये लेफ्ट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है, समझ गए आप। तो अब देखिए यहाँ पे ये जो सारे वॉल्स क्लोज्ड हैं तो एक चेंबर की तरह बन चुका है, ये ये चेंबर की तरह बन चुका है। अब यहाँ पे देखिए जैसे ही मैं मस्कुलेचर को कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ, वेंट्रिकुलर मस्कुलेचर को मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया तो क्या होगा, प्रेशर बढ़ जाता है। प्रेशर बढ़ा, प्रेशर बढ़ने से क्या होता है, यहाँ पे टेंशन जो है मस्कुलेचर में वो बढ़ जाता है। टेंशन बढ़ने से होता क्या है, कोई भी लेंथ में चेंज नहीं होगा। देखिए गाइस लेंथ में ना ही चेंज होता है ना ही वॉल्यूम में चेंज होता है चेंबर्स के, वॉल्यूम में भी चेंज नहीं होगा, लेंथ में भी चेंज नहीं होगा मसल्स के। बस क्या होता है, प्रेशर बढ़ जाता है। जैसे मैं कॉन्ट्रैक्ट करूंगा मस्कुलेचर को तो क्या होगा, प्रेशर बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, ठीक है, प्रेशर बढ़ रहा है। अब अगले स्टेज में देखिए क्या होता है, पीरियड ऑफ इजेक्शन में इतना प्रेशर बढ़ जाता है कि ये जो सेमिलुनर वॉल्स है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सेमिलुनर वॉल्स थे, ओपन हो गए। सेमिलुनर वॉल्स ओपन क्यों हुए, यहाँ पे प्रेशर ग्रेडियंट का काम आता है। देखिए गाइस अब इतना प्रेशर बढ़ चुका था, हाई प्रेशर यहाँ पे हो चुका था वेंट्रिकुलर्स में, तो प्रेशर ने क्या किया, हाई प्रेशर से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ फीलिंग था पहले, ना ही अवोटा में फीलिंग था ना ही पल्मोनरी ट्रंक में फीलिंग था। तो अब क्या हुआ, प्रेशर इतना बढ़ा कि ये तो पल्मोनरी ट्रंक में चला गया राइट वेंट्रिकल से, और लेफ्ट वेंट्रिकल से कहाँ पे चला गया, अवोटा में चला गया, ठीक है। कहाँ क्या ब्लड, ब्लड कहाँ पे चला गया, वेनस ब्लड जो था राइट वेंट्रिकल में वो पल्मोनरी ट्रंक में चला गया, और जो प्यूरिफाइड ब्लड था, जो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड था लेफ्ट वेंट्रिकल में, वो हमारा अवोटा में चला गया, ठीक है। क्यों ऐसा हुआ, प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से हुआ। यहाँ प्रेशर ज्यादा था तो कम प्रेशर की तरफ वो चला गया। तो इसको हम लोगों ने क्या बोला, पीरियड ऑफ इजेक्शन। अब यहाँ पे हो, ये हुआ कैसे, जब ये सेमिलुनर वॉल्स ओपन होते हैं गाइस, जब ये सेमिलुनर वॉल्स ओपन होते हैं तभी ये जो ब्लड है आपका यहाँ पे पल्मोनरी ट्रंक और अवोटा में जा पाता है।
ओपन होते ही, ओपन होते ही एक लब साउंड आता है, लब लब, ठीक है, लब ऐसा साउंड आएगा। तो इससे क्या होता है, ये सारा ब्लड जो वेंट्रिकल्स में था ये पल्मोनरी ट्रंक और अओर्टा में चला गया। किसके द्वारा गया? सेमिलुनर वॉल्स खुलने के वजह से। अब जैसे ही पीरियड ऑफ इजेक्शन में यहाँ पे दो स्टेजेस बताए, पहला स्टेज जो बताया हुआ है वो है रैपिड इजेक्शन, दूसरा स्टेज जो बताया है स्लो इजेक्शन। अब यहाँ पे देखिए रैपिड इजेक्शन कितने सेकंड्स का है, पॉइंट टू टू सेकंड्स का पूरा है। रैपिड इजेक्शन कितने सेकंड्स का है, पॉइंट वन थ्री सेकंड्स का। और स्लो इजेक्शन जो है वो आपका पॉइंट जीरो नाइन सेकंड्स का। अब रैपिड इसको क्यों बोला है? रैपिड इसको इसलिए बोला है क्योंकि ये फोर्सफुली जो है ब्लड को पंप करता है। कहाँ से पंप करता है? वेंट्रिकल से पल्मोनरी ट्रंक और अओर्टा में पंप करता है। इतने जोर से पंप करता है इसलिए इसका नाम क्या रख दिया, रैपिड इजेक्शन, ठीक है। ये immediately after semilunar valves open होने के बाद जो है वेंट्रिकल से ब्लड क्या करेगा, पंप करेगा। किस में पंप करेगा? आपका पल्मोनरी ट्रंक में और अओर्टा में, ठीक है। तो ये ऐसा ब्लड पंप करता है। अब धीरे धीरे क्या होता है, इसका जो फोर्स होता है ब्लड का वो कम हो जाता है। फ्लोर जैसे ही डिक्रीज हो जाता है तो इस फेज को हम लोगों ने क्या बोल दिया, स्लो इजेक्शन पीरियड या फिर स्लो इजेक्शन फेज या फिर सेकंड स्टेज ऐसा बोल दिया, ठीक है। तो अब धीरे धीरे ब्लड क्या होगा, धीरे धीरे जाएगा। अब आप समझिए, मैंने आपको बताया आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में क्या बताया, बहुत ही प्रेशर बढ़ गया, ठीक है, प्रेशर बढ़ा वेंट्रिकल्स में, टेंशन बढ़ा। अब टेंशन के कारण क्या हुआ, जो पल्मोनरी ट्रंक खाली था, जो अओर्टा खाली था, उसमें प्रेशर चला गया। कहा क्यों चला गया? क्योंकि वहां पे प्रेशर जो है वो कम है, ठीक है। यहाँ पे कुछ भी नहीं है गाइस, सिर्फ प्रेशर का खेल है। हाई प्रेशर से लो प्रेशर जाएगा, हाई प्रेशर से लो प्रेशर जाएगा, गया। अब हाई प्रेशर से लो प्रेशर गया, पहले एकदम जल्दी से गया और फिर धीरे धीरे गया, बस इतना ही है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए end systolic volume, end systolic volume जो है आपका वो ऐसा वॉल्यूम है जो सिस्टोल के बाद, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बाद आपके पास बच जाता है। ये कितना है, 60 to 80 M L left in ventricles after, after किसके बाद, किसके बाद बोला है ये वॉल्यूम, आफ्टर वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ठीक है। तो मैंने क्या क्या बताया यहाँ पे आपको, यहाँ पे मैंने बताया आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, जिसमें मैंने बोला है कि सारे वॉल्स क्लोज है, सारे वॉल्स क्लोज है, चेंबर की तरह है, मस्कुलेचर कॉन्ट्रैक्ट हुआ, मस्कुलेचर कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से प्रेशर बढ़ा, टेंशन बढ़ा, टेंशन बढ़ने के कारण क्या होता है, प्रेशर बढ़ने के कारण ये जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर ब्लड है जाने लगता है। अब लो प्रेशर ब्लड कहाँ पे गया, पल्मोनरी ट्रंक में गया, अओर्टा में गया। अब जैसे ही, अ, पल्मोनरी ट्रंक और अओर्टा में जा, अ, गया ब्लड, वो किसके द्वारा गया था, सेमिलुनर वॉल्स खुलने के वजह से गया था। ये सेमिलुनर वॉल्स खुलते ही एक लब साउंड आता है, लब साउंड आ, आता है तो पीरियड ऑफ इजेक्शन में पहले तो फास्ट, फास्टली ब्लड जाता है और फिर धीरे धीरे जाता है। तो इसको ही दो फेज में बांट दिया, रैपिड इजेक्शन और स्लो इजेक्शन, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं वेंट्रिकुलर डायस्टोल।
वेंट्रिकुलर डायस्टोल, तो गाइस देखिए यहाँ पे वेंट्रिकुलर डायस्टोल में होते हैं पांच फेज। सबसे पहला फेज है प्रोटो डायस्टोल, फिर है आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन पीरियड, फिर है रैपिड फिलिंग फेज और slow filling phase and at last last rapid filling phase. ठीक है गाइस, तो यहाँ पे भी वही खेल है प्रेशर ग्रेडियंट का, आपको हाई प्रेशर से लो प्रेशर ब्लड को लेके जाना है। ठीक है गाइस, अब देखिए प्रोटो डायस्टोल में मैंने आप अगर आपको बताया तो यहाँ पे कोई भी चेंजेस अकर होते नहीं है हार्ट में। ठीक है गाइस, यहाँ पे कोई भी चेंजेस अकर नहीं होते, सिर्फ क्या होता है जो वेंट्रिकल्स के अंदर का प्रेशर है अवोटा और पल्मोनरी ट्रंक से कम हो जाता है, इनके, इनके कंपैरिजन में यहाँ पे प्रेशर जो है वो कम हो जाएगा। यहाँ पे प्रेशर कम होगा तो क्या होगा, ये जो एट्रियो, ये जो हमारा सेमिलुनर वॉल्स थे, सेमिलुनर वॉल्स जो थे कि हमारे खुल गए थे, अब ये बंद हो जाएंगे। ठीक है गाइस, जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल में हमने देखा था कि ये सेमिलुनर वॉल जो है वो खुल चुके थे, वहाँ पे ब्लड चला गया था आर्ट्रा, अओर्टा और हमारे पल्मोनरी ट्रंक में। अब ये वॉल जो है वो क्लोज हो गए। ये वॉल्स क्लोज होते ही क्या होता है, डब नाम का साउंड प्रोड्यूस होता है। इसी को हम लोगों ने हार्ट का दूसरा साउंड बोल दिया है। ये प्रोटोडायस्टोल 0.04 सेकेंड्स के लिए होता है। ठीक है, isometric relaxation period, isometric relaxation period में आप देख, देख लीजिए यहाँ पे जैसे मैंने बोला सेमिनुलर वॉल्स क्लोज है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स पहले से ही क्लोज है, वो तो खुले ही नहीं, ना ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल में खुले ना ही वेंट्रिकुलर डायस्टोल में खुले। ठीक है, अभी तक तो खुले नहीं है। ठीक है, अब मैंने क्या बोला, आपकी जो हार्ट की मस्कुलेचर है वेंट्रिकल्स की, वो धीरे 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 उसमें क्या होगा, रिलैक्सेशन होगा। पहले सिस्टोल में क्या हुआ था, कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, अब यहाँ पे क्या होगा, धीरे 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 रिलैक्सेशन होगा। रिलैक्सेशन होगा तो ये कितने देर तक चलेगा, 0.08 सेकंड के लिए चलेगा। तो यहाँ पे प्रेशर ग्रेडियंट क्या होगा गाइस, यहाँ पे देखिए प्रेशर ग्रेडियंट यहाँ का कम हो जाएगा। प्रेशर ग्रेडियंट कम होगा तो अपने आप टेंशन जो है वो कम हो जाएगा। टेंशन कम होगा, प्रेशर ग्रेडियंट कम होगा, तो यहाँ पे क्या है, लो प्रेशर ग्रेडियंट बन जाएगा। लो प्रेशर ग्रेडियंट बनने के कारण रैपिड फिलिंग फेज जो अगला फेज है, यहाँ पे क्या होगा, एवी वॉल्स, एवी वॉल जो एट्रिया और वेंट्रिकल, एट्रिया और वेंट्रिकल्स के बीच में वॉल्स है वो ओपन हो जाएंगी और यहाँ से एट्रियम से ब्लड आपका जो भरा हुआ है वो वेंट्रिकल्स में आना चालू हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आपकी जो राइट आर्टरिया है वहाँ से राइट, राइट वेंट्रिकल में ब्लड जाएगा और लेफ्ट आर्टरिया है वहाँ से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड जाना स्टार्ट हो जाएगा। अब ये ब्लड जब जाता है तो आवाज़ करता है। ठीक है, ये रशिंग का जो आवाज़ है ब्लड का, इसी को हम लोगों ने क्या बोल दिया, इसी को हम लोगों ने बोल दिया थर्ड, थर्ड हार्ट साउंड। ठीक है, थर्ड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है, रैपिड फिलिंग फेज में आपका प्रोड्यूस होता है। और प्रोटोडायस्टोल जो है आपका, इसमें आपका डब साउंड, ऐसा सेकंड साउंड हार्ट का जो है वो प्रोड्यूस होता है। अगला जो इस रैपिड फिलिंग फेज में क्या होता है, 70% जो एट्रिया का ब्लड है वो वेंट्रिकल्स में आता है। ये कितने देर तक चलता है, 0.11 सेकेंड्स के लिए चलता है। अगला जो फेज है वो है स्लो फिलिंग फेज, इसको ही हम लोगों ने डायस्टेसिस बोल दिया। इस फेज में हार्ट में कोई मेजर चेंजेस नहीं होते और हार्ट सारे जितने भी मस्कुलेचर्स हैं हार्ट के वो सारे रिलैक्स फेज में होते हैं। यहाँ पे क्या होता है, 20% जो ब्लड है आपका एट्रिया का वो वेंट्रिकल्स में आता है। तो ये फेज चलता है 0.19 सेकेंड्स के लिए। और आप यहाँ पे देखिए last rapid filling phase, last rapid filling phase जो है ये लास्ट फेज है। अचानक से क्या होता है, एट्रियल स्ट्राइक होता है। एट्रिया से अचानक से सडनली जो है 10% ब्लड जो है वेंट्रिकल्स में आता है। तो इसी को हम लोगों ने क्या बोल दिया, last rapid filling phase 0.11 second का होता है। अब कोई बच्चा बोलेगा कि वेंट्रिकुलर डायस्टोल हो चुका है, अब इसमें हार्ट वेंट्रि-, वेंट्रिकल्स में कितना ब्लड बचेगा? तो मैं बता दूं आपको कि 130 एम एल से 150 एम एल तक का ब्लड जो है अभी भी वेंट्रिकुलर मस्कुलेचर में बचा होगा जब आपका वेंट्रिकुलर डायस्टोल कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे कुछ भी नहीं है गाइस, जैसे वेंट्रिकुलर सिस्टोल में मैंने सिस्टोल करवाया, ब्लड, ब्लड का प्रेशर बढ़ा दिया और कहाँ भेज दिया आपका अओर्टा और पल्मोनरी ट्रंक में। अब मैं वेंट्रिकुलर डायस्टोल पढ़ा रहा हूं तो वेंट्रिकुलर डायस्टोल में क्या हुआ, वहां से ब्लड नीचे की तरफ आया, ठीक है, वहां प्रेशर बढ़ा, ब्लड नीचे की तरफ आया, यहाँ प्रेशर बढ़ा, ब्लड नीचे की तरफ आया। आर्टरिया में जो भी प्रेशर था वो उसके कारण ब्लड नीचे की तरफ आना चालू हो गया, ठीक है गाइस, यही है वेंट्रिकुलर डायस्टोल। अब अगला हम लोग देखेंगे आर्टेरियल सिस्टोल। चलिए देख लेते हैं आर्टेरियल सिस्टोल। तो आर्टेरियल सिस्टोल कुछ है ही नहीं गाइस, ये सिर्फ लास्ट जो फेज था वेंट्रिकुलर डायस्टोल का वही है। लास्ट रैपिड फिलिंग फेज में मैंने आपको बताया था कि जो 10% ब्लड है वो क्या करता है, आर्टरिया से वेंट्रिकल में आता है। तो ठीक है, वही जो है इसको ही हमने क्या बोल दिया, आर्टेरियल सिस्टोल बोला हुआ है, और लास्ट रैपिड फिलिंग या फिर प्री सिस्टोल इसको हम लोग बोल सकते हैं गाइस, ठीक है। और इसको ही हम लोग जो है इसमें क्या होता है, वेंट्रिकल जो आर्टरियाज है उसमें जो है कॉन्ट्रैक्शन होता है। आर्टरियाज में कॉन्ट्रैक्शन हुआ, वो क्या करता है, ऊपर से जो ब्लड है, ऊपर का जो ब्लड है, देखिए यहाँ पे जो ब्लड है वो धीरे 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 यहाँ पे फिलिंग करना चालू करता है। आपका आर्टरिया से ब्लड जो है वेंट्रिकल्स की तरफ फिलिंग होना चालू हो जाता है, ठीक है। तो इसको ही क्या बोल दिया, एट्रियल सिस्टोल बोल दिया। ऐसा क्यों होता है, फिर मैंने बोला कि प्रेशर ग्रेडियंट्स के कारण होता है। यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा हो गया इसलिए लो प्रेशर की तरफ आना लग जाएगा। कहाँ से प्रेशर ज़्यादा हो गया, एट्रिया से प्रेशर, एट्रियम्स में प्रेशर ज़्यादा हो गया तो वेंट्रिकल्स की तरफ आने लग जाएगा। अब जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, कॉन्ट्रैक्शन के वजह से क्या होता है, फोर्थ हार्ट साउंड आपका प्रोड्यूस होता है, ठीक है। फोर्थ हार्ट साउंड कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, आर्टेरियल सिस्टोल में प्रोड्यूस होता है, ठीक है गाइस। अगला जो देखेंगे हम लोग वो है आर्टेरियल डायस्टोल। तो एट्रियल डायस्टोल में क्या है, प्रेशर बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस हो जाता है, एट्रियल मसल जो है वो रिलैक्स करने लग जाते हैं, और एट्रियल मसल्स रिलैक्स होते ही क्या होता है, प्रेशर और भी ज़्यादा डिक्रीज हो जाता है। इससे क्या होता है, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो आना चालू हो जाता है किसमें, आपके एट्रियल डायस्टोल के वजह से। और एट्रियल डायस्टोल में आपका जो है वो ब्लड आता है, और कहाँ से आता है, एक तो सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा से एंटर होना चालू हो जाता है एट्रियम्स में।
तो CARDIAC CYCLE पे इतना ही था गाइस। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में बताइए ताकि आप हर किसी को अपने दोस्तों को मदद कर पाएँ। Thank you, peace out.